नमस्कार दोस्तों, Gargi Classes पर आपका स्वागत है। डेट आज की 6 दिसंबर 2021 और देख लेते हैं Indian Express के editorial Idea पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स जो अभी हम इस वीडियो में Discuss करेंगे। फर्स्ट आर्टिकल रहेगा जो हम Discuss करने वाले हैं, my right to breathe. इस आर्टिकल में जानेंगे कि कैसे हम पोल्यूशन को टैकल कर सकते हैं, क्योंकि अभी जो सिचुएशन है वो बहुत ज़्यादा ग्रेव होती चली जा रही है और इंडिया की सिटीज़ का तो हाल आपको पता ही है। उस पॉइंट ऑफ व्यू से इस आर्टिकल को देखेंगे। इधर आप देख सकते हो ट्रेजेडी एंड ट्रस्ट। अभी नागालैंड में, अभी आप फ्रंट पेज पे आप न्यूज़ देख पा देखोगे, आ, शाम वाले वीडियो में हम Discuss करेंगे या फिर तब तक आप देख चुके होंगे कि 14 सिविलियंस को मार गिराया गया है। तो ऐसे में नागालैंड में सेपरेटिस्ट का जो मूवमेंट है वो फिर से स्टार्ट हो गया है। अब इसको लेकर के देखो, सिक्योरिटी फोर्सेस ने अपनी तरफ से, आ, कोशिशें अब जारी कर दी है और यूनियन होम मिनिस्ट्री के द्वारा एक इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन के लिए एक टास्क फोर्स भी कॉन्स्टिट्यूट कर दी है। तो इस मुद्दे को देखो हम ज़्यादा यहाँ पर डिटेल में Discuss नहीं करेंगे, क्योंकि नागालैंड में जो एक नागा सोशलिस्ट, ठीक है, जो ग्रुप काम करता है ईसक मुइवा का, वो लगातार अपनी तरफ से असर्शन दे रहा है कि भाई हमें सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए, सेपरेट, अ, फ्लैग चाहिए हमारा। तो उसके लिए वो लगातार एफर्ट्स लगा रहे हैं और उसका नुकसान ये है कि नॉर्थ ईस्ट से इंसर्जेंसी अभी भी ख़त्म नहीं होने को आ रही है। तो ज़्यादा कुछ है नहीं। बाकी हम जो Discuss करेंगे वो आर्टिकल एक और ये रहेगा, Tehran's White flag, जो अभी वियना में टॉक्स शुरू हुई है यूएस और तेहरान, that means Iran के बीच में न्यूक्लियर डील को लेकर के, जिससे कि ईरान पे लगे हुए इकोनॉमिक सैंक्शंस, इंटरनेशनल सैंक्शंस को हटाया जा सके। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे कि ईरान क्या चाह रहा है। इसके अलावा ये वाला आर्टिकल हम पहले Discuss कर चुके हैं अच्छे से एक्सप्लेन पेज पे कि जो A R T assisted reproductive technology bill, ये जो कि लोकसभा ने पारित किया है पिछले हफ्ते, तो इससे संबंधित क्या-क्या प्रोविजंस थे वो हमने डिटेल में देख लिया, वो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। बाकी एक बार ब्रीफिंग और ले लेंगे इस आर्टिकल से। बाकी हम एक आर्टिकल और देखेंगे, वो रहेगा फर्स्ट वन, ये resetting Putin's red carpet, कि किस तरीके से अभी इंडिया और रशिया के रिलेशंस हैं वो चल रहे हैं और कौन-कौन से एंगल्स हमें यहाँ पर अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। यहाँ पर आप इमेज देखो कि किस तरीके से दोनों के बीच में लिंकिंग है, पर बहुत सारे गैप्स हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं डिटेल में Discussion को। तो फर्स्ट आर्टिकल है resetting Putin's red carpet. देखो आर्टिकल को लिखा है सी राजा मोहन जी ने। तो इनका ये कहना है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और व्लादिमीर पुतिन जो कि रशियन प्रेसिडेंट हैं, उनकी अभी आज संडे, आज मंडे हो गया, आज की मीटिंग है। तो ऐसे में देखो ऑलरेडी दो चैलेंजेस तो पहले से आए हुए हैं, एक तो अफगानिस्तान पाकिस्तान मुद्दा और एक है इंडो पैसिफिक। दोनों रीजन्स की अगर बात करें तो उनको तो थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं सेटल कर रखा है, पर अभी भी इस बातचीत में जो अभी करंट बातचीत होगी इसमें दो मुद्दे ऐसे रहेंगे जो कि Bilateral पार्टनरशिप के ऊपर इम्पैक्ट डालेंगे। वो कौन-कौन से हैं? पहला तो ये कि Kremlin, that means Russian military और साथ में जो रशियन स्टैब्लिशमेंट है वो, और वेस्ट, that means जिसमें यूरोप भी आ गया और यूएस भी आ गया। और दूसरा जो इंपॉर्टेंट मुद्दा रहेगा वो इंडिया रशिया का जो कॉमर्शियल रिलेशनशिप है उसकी अच्छी खासी क्वालिटी ना होना। ठीक है, तो ये दो ऐसे मुद्दे हैं जिनका इम्पैक्ट अभी इस Bilateral टॉक पे होने वाला है। देखो अगर रिसेंट स्टोरी देखें इंडिया रशिया रिलेशंस की, तो इसमें देखो ओल्ड रोमांस को कंटिन्यू करने की कोशिश की है, क्योंकि ओल्ड रोमांस इसलिए बोला जा रहा है, कोल्ड वॉर के टाइम पे यूएसएसआर इंडिया के फेवर में बहुत रहा हुआ है। ठीक है, हमारी फ्रेंडशिप ट्रीटी भी थी 1971 की, जिसके बेसिस पे हमने बांग्लादेश को लिबरेट भी कराया था, नहीं तो यूएसए कब का इंटरवीन कर सकता था और पाकिस्तान की तरफ से हमें हरा सकता था। पर जो रिलेशनशिप थी इंडिया की यूएसएसआर के साथ में, वो अभी दिल्ली के साथ, दिल्ली ने मॉस्को के साथ कंटिन्यू की है, पर फिर भी कई बार ऐसे मुद्दे आ जाते हैं जब एक दूसरे के बीच में दरारें बनने का एक स्कोप बन गया, जैसे कि वॉशिंगटन। क्योंकि अभी करंट स्टेटस देखोगे तो दिल्ली की रिलेशनशिप तो वॉशिंगटन के साथ अच्छी है और मॉस्को की रिलेशनशिप बीजिंग के साथ अच्छी है, और ये दोनों इस तरीके से स्ट्रेंथ, दोनों रिलेशंस की जो स्ट्रेंथ है ना, मॉस्को और बीजिंग और दिल्ली और वॉशिंगटन, ये दोनों रिलेशनशिप की जो स्ट्रेंथ है वो हाईएस्ट लेवल पे चल रही है, जो कि पहले कभी देखी नहीं गई थी। ठीक है, तो इस केस में क्या होता है कि दोनों एक दूसरे के सामने खड़े हैं, पर वो भी किसकी वजह से, यूएसए रशिया के लिए और इंडिया चाइना के लिए, और चाइना रशिया का दोस्त है और यूएस इंडिया का दोस्त है। तो इस तरीके से एक दूसरे के आमने सामने खड़े मिलते हैं। और इसमें सबसे बड़ा जो मेन इक्वेशन है वो है यूएस और चाइना एक दूसरे के गले के ऊपर तलवार लगा करके खड़े हैं कि कब मार दें अब एक दूसरे को। फिलहाल तो यही सिचुएशन है। तो ये जो पावर डायनेमिक्स है ना, ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट कर रही है इंडिया रशिया के रिलेशन को। इसके आगे अगर हम देखें रशिया की बात देखें तो रशिया ने देखो अमेरिका के साथ में अपनी एक सेंसिबल रिलेशनशिप को कंटिन्यू करने की कोशिश तो की है, पर हाँ वही चीज़ है कि उतना ब्रेक थ्रू या उतना आउटकम नहीं मिल रहा है। दूसरी तरफ इंडिया की रिलेशनशिप चाइना के साथ देखें तो अगर ये पीसफुल रिलेशनशिप रहती तो शायद दिल्ली और मॉस्को के बीच में इतनी दरारें ना आती। ठीक है, क्योंकि देखो सीधी सी बात है, दिल्ली और मॉस्को की तो सीधी लड़ाई तो नहीं है, खुद की तो अपनी कोई जाति दुश्मनी नहीं है, पर सवाल यह है कि मॉस्को का दुश्मन, मॉस्को का जो दोस्त है वो दिल्ली का दुश्मन है और दिल्ली का दोस्त है वो मॉस्को का दुश्मन है। तो इसी तरीके से दोनों कंट्रीज आमने सामने खड़े मिलते हैं अपने बेस्ट फ्रेंड्स के चलते हैं। ठीक है, अब देखने वाली बात यह है कि Bilateral रिलेशनशिप को कितना हाइट तक ले जा पाएंगे। अब ये जो मीटिंग हो रही है दिल्ली और मॉस्को के बीच में, वो पता नहीं है। देखो इस समिट में वैसे तो एक चीज़ तो और अच्छी हो रही है कि 2+2 मैकेनिज्म पे काम होना शुरू हो रहा है, जिसमें दोनों तरफ से फॉरेन और डिफेंस मिनिस्टर्स एक फोरम पे बैठेंगे, बातचीत होगी। इससे आप देख सकते हो कि चांसेस ये लग रहे हैं कि आने वाले 10 सालों के लिए कोई न्यू डिफेंस पैक्ट साइन हो जाए दोनों कंट्रीज के बीच में, एक ये आउटकम के चांसेस दिखाई दे रहे हैं। अब बात यह है कि दोनों लीडर्स हैं वो म्यूचुअल लॉजिस्टिकल सपोर्ट को इंक्रीज करने की बात करेंगे आर्म फोर्सेस के लिए पर्टिकुलरली। अभी फ़िलहाल देखें तो इंडिया ने जिन भी कंट्रीज़ के साथ में अब ये आर्म फोर्सेस को लॉजिस्टिकल सपोर्ट देने का एग्रीमेंट कर रखे हैं वो यूएस और फ्रांस ही हैं। अब रशिया तीसरा होने का चांस दिखाई दे रहा है। अब म्यूचुअल लॉजिस्टिकल सपोर्ट का मतलब क्या हो गया कि मान लो इंडियन मिलिट्री या इंडियन फोर्सेस कहीं ऑपरेट कर रही है, ठीक है, और ऑपरेट करने के कर रही है और वहाँ पर इनको पेट्रोल, फ्यूल या फिर पार्किंग या फिर कहीं पर भी कोई भी लॉजिस्टिकल सपोर्ट की रिक्वायरमेंट हुई और पता पड़ा कि जहाँ पर इंडियन डिफेंस फोर्सेस ऑपरेट कर रही हैं उसके पास में रशियन टेरिटरी है, तो वहाँ पर जाकर के वो रिफ्यूलिंग हो पाएंगी, इस तरीके के एग्रीमेंट हो गए। सिमिलरली वाइस वर्सा भी आप अप्लाई कर सकते हो कि रशियन मिलिट्री या रशियन डिफेंस फोर्सेस अगर इंडियन ओशन में कहीं पे माइग्रेट कर रही हैं, कहीं पे कोई ऐसा ऑपरेशन चल रहा है उनका, कोई कंडक्ट चल रहा है जिसके चलते उनको कि लॉजिस्टिकल सपोर्ट की रिक्वायरमेंट है, तो इंडिया उनको लॉजिस्टिकल सपोर्ट दे देगा। तो इस तरीके से ये म्यूचुअल लॉजिस्टिकल सपोर्ट बोला जाएगा इसको आर्म्ड फोर्सेस के लिए, जो कि इंडिया ने अभी यूएस और फ्रांस के साथ तो साइन कर रखा है, पर अब तीसरा कंट्री जहां तक है रशिया होने का चांस दिखाई दिखाई दे रहा है। इसके अलावा आप देख सकते हो एस फोर हंड्रेड मिसाइल्स की बात करें तो फर्स्ट कंसाइनमेंट है जहां तक है ये दिसंबर 2021 तक का बताया जा रहा है कि एक पांच टोटल आनी है वो, ठीक है, एंटी एंटी मिसाइल सिस्टम जो है एस फोर हंड्रेड वो रशिया से आ जाएगा। तो इस चीज़ को लेकर के यूएसए ने बहुत अपोज किया था, पर दिल्ली ने भी अपनी तरफ से अपना कमिटमेंट दिखा दिया कि भाई कैसे ही हो, हमारा जो लॉन्ग स्टैंडिंग लंबे समय से चलता आ रहा रशिया के साथ में जो डिफेंस टाइज हैं हम उनको बिल्कुल भी नहीं तोड़ेंगे, ठीक है। और इसके अलावा आप देख सकते हो कि रशिया इंडिया ने भी अपनी तरफ से यूएसए की तरफ से कोई भी सैंक्शंस लगने का स्कोप जो दिख रहा था, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे कार्टसा एक्ट पारित हो गया था जिसमें ये था कि अमेरिका के जो एडवर्सरीज हैं, for example North Korea, Iran और ये आपका एक रशिया, बोले इन कंट्रीज़ के साथ में जो भी दूसरा कंट्री अगर रिलेशन रखेगा तो बोलो उस कंट्री के साथ में यूएस अच्छे रिलेशंस मेंटेन नहीं रखेगा। तो उस केस में इंडिया पर दबाव बहुत था। फिर उसके बावजूद यूएसए के जो क्विक एक्शंस थे उनको अवॉइड करने में इंडिया बहुत हद तक सक्सेसफुल रहा और ultimately S S four hundred missile का जो एग्रीमेंट था वो फाइनलाइज हुआ और उसका कंसाइनमेंट भी अब जरूर डिलीवर होगा। अब देखो बात ऐसी है, रशिया और इंडिया के बीच में रिलेशनशिप ठीक रहती है ना, तो देखो कुछ इन इस रिलेशनशिप को लेकर के वॉशिंगटन भी खुश नहीं होगा तो बीजिंग भी खुश नहीं होने वाला है। वही बात है कि दोनों एक दूसरे के दोस्त हैं जबकि दुश्मन है एक दूसरे के, क्योंकि बीजिंग दुश्मन है इंडिया का, वॉशिंगटन दुश्मन है रशिया का। तो बोले इन दोनों के बीच में कैसे दोस्ती हो रही है, क्योंकि बेस्ट फ्रेंड कहीं ना कहीं अड़ंगा लगा सकते हैं।
और दूसरी तरफ देखो चाइना और रशिया एक प्लेटफॉर्म पर खड़े मिलते हैं जब मुद्दा आ जाता है इंडो पैसिफिक फ्रेमवर्क का, जिसमें इंडिया यूएसए के साथ मिलकर के क्वाड फ्रेमवर्क पे काम कर रहा है, जिसमें चार कंट्रीज है, जिसमें एक कंट्री जापान हो गया, एक ऑस्ट्रेलिया, बाकी इंडिया, इंडिया और यूएसए है ही। तो इस केस को लेकर के रशिया और चाइना एक ही प्लेटफॉर्म पे है। पर वही चीज़ है कि रशिया भी चाइना को बहुत ज़्यादा इतना भी इतना फेवरेबल नहीं समझता है, क्योंकि रिस्क बहुत ज़्यादा है चाइना और रशिया में, क्योंकि दोनों के बीच में जो इकोनॉमिकल इनबैलेंस है ना वो चाइना के फेवर में है। तो रशिया उस केस को लेकर के भी बहुत ज़्यादा अलर्ट है, ठीक है। ऐसे में स्ट्रक्चरल कंस्ट्रेंट्स जो लिमिटेशंस हैं और या स्ट्रक्चरल कंस्ट्रेंट्स है जो हमने चार इक्वेशन देखी, चारों पावर्स की इक्वेशन देखी, तो इसी की वजह से बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस भी क्रिएट हो रहे हैं। तो उन चीज़ों को सॉर्ट आउट करना इतना आसान भी नहीं है। वो बात ठीक है कि यूएस रशियन रिलेशंस थोड़े बहुत ठीक होने की तरफ बढ़ रहे हैं जब से जो बाइडन प्रेसिडेंट बने हैं, क्योंकि उनकी जब यूरोप की विजिट थी तो उन्होंने मीटिंग भी की थी रशियन प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन के साथ में। तो मुद्दा तो ये है कि थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं सेटल होने का स्कोप, सेटल तो क्या मतलब ज़्यादा भी नहीं, तो थोड़े अच्छे खासे रिलेशन को कंटिन्यू करने की बात की जा रही है। इसी चीज़ पे देखो यूएसए के फॉर्मर प्रेसिडेंट्स की बात करें तो जॉर्ज डब्ल्यू बुश और बराक ओबामा ने भी यही चीज़ें की थी, पर डोनाल्ड ट्रंप ने पूरा मामला बिगाड़ दिया था, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो थे वो अपने खुद के ही टर्फ में, अपने खुद के ही प्ले फील्ड में, घर में ही चारों तरफ से पॉलिटिकली घिर चुके थे। क्योंकि मुद्दा क्या था, जब two thousand seventeen two thousand seventeen two thousand sixteen दिसंबर के जो इलेक्शंस थे, है ना, जिसमें 2017 में फिर डोनाल्ड ट्रंप वहाँ के प्रेसिडेंट बन जाते हैं, तो उस टाइम पर ऑपोजिशन में डोनाल्ड ट्रंप के खड़ी थी हिलरी क्लिंटन, ठीक है ना, डेमोक्रेटिक पार्टी से। तो ये ब्लेम्स लगे थे कि हिलरी क्लिंटन जीत रही थी, पर रशियन इंटेलिजेंस या रशियन जो हैकर्स थे उन्होंने इस तरीके से सोशल मीडिया अकाउंट्स को हैक किया और मैनिपुलेशन किया, जिसकी वजह से डोनाल्ड डोनाल्ड ट्रंप को फेवर मिल गया वहाँ की पॉलिटिक्स में और डोनाल्ड ट्रंप वहाँ के प्रेसिडेंट बन के जीत, मतलब प्रेसिडेंट बन गए जीत करके। तो ऐसे में रशिया से रिलेशंस दूर की दूर की वो करनी पड़ी, अपनी दूरियां बनानी पड़ी। नहीं तो कोशिश की थी डोनाल्ड ट्रंप ने अपनी तरफ से रशिया को एंटरटेन करने की, एंटरटेन का मतलब वहाँ से एंगेजमेंट बढ़ाने की, पर मुद्दा ही पूरा उल्टा पड़ गया था। अब देखो प्रेसिडेंट जब से बाइडन बने हैं तब से रशिया के साथ में रिलेशन थोड़े ठीक करने की बात की जा रही है। यूरोप में जून में मीटिंग भी की थी, ठीक है, और इसके पहले बराक ओबामा जो थे ऑलरेडी उन्होंने भी रशिया को एक डिक्लाइनिंग पावर कंसिडर नहीं किया था। उनका भी ये मानना था कि रशिया जो है वो अपने आप में एक इंपॉर्टेंट की प्लेयर है, ठीक है ना। अब देखो बात ऐसी है, रशिया चाहता क्या है? रशिया यही चाहता है कि मेरी वैल्यू जो है वो बिल्कुल भी डिक्लाइन ना करे और मेरी जो रिलेशनशिप है वर्ल्ड की पावर्स से, फॉर एग्जांपल चाइना हो चाहे यूएस हो चाहे कोई भी कंट्री हो, उनके साथ हमारा रिलेशन स्टेबल रहे। रशिया अब एक के कहते हैं ना एक्टिव रोल प्ले नहीं करना चाहता, पर अपनी रिकग्निशन चाहता है कि हाँ भाई हमें रिकॉग्नाइज करो, हम एक रेपुटेटेड कंट्री रहे हुए हैं। और देखो रशिया ने जो यूएसएसआर था उसकी लेगेसी को ही कंटिन्यू किया है, तो रेपुटेशन ये इसकी मेन डिमांड है, ठीक है। तो इसी चीज़ में अभी जो बातचीत हुई है ना यूएस और रशिया के बीच में, ये इंडिया के लिए थोड़ी सी फेवरेबल है, जिसको इंडिया लेकर के बहुत ही सुकून में फील कर रहा है कि चलो कम से कम थोड़ी बहुत बातचीत तो शुरू होने लगी, ठीक है, क्योंकि जिनेवा में मीटिंग हुई थी बाइडन और पुतिन की, तो उसको लेकर के। और जहाँ तक है कल, कल ट्यूसडे हो जाएगा तो Bilateral टाइज को और ज़्यादा थोड़ा सा आप कह सकते हो रिफ़्रेश करने के लिए वर्चुअल समिट भी हो सकती है, जिसमें रशिया का यूक्रेन वाला जो मुद्दा चल रहा है, यूक्रेन वाला मैप आपने देख लिया होगा ज़रूर से, मैंने Telegram Channel पे शेयर किया था, जिसका Telegram Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर्ड है, आप ज़रूर उसको ज्वाइन कर लो। क्योंकि कई बार क्या होता है ये कई हैकर वैकर लगे रहते हैं, आपको पता है, तो मैं आपसे कैसे कंटेक्ट कर सकता हूँ, इसके लिए आप मेरे से वहाँ पे एक अलग चैनल से भी कनेक्ट रहो, ठीक है ना। उससे क्या होगा कि मान लो कहीं कोई इश्यू आ जाए, आजकल कई लफड़े हैं, ट्विटर मूवमेंट करना पड़ता है, ट्विटर पे आप लोग कमेंट करोगे तब जा कर के अपना चैनल हो रिकवर। वैसे तो मैं रिस्क नहीं लेता हूँ, ज़्यादातर बचा लेता हूँ कैसे भी करके, ठीक है, पर फिर भी आप लोग ज्वाइन ज़रूर कर लो Telegram Channel को, जिससे कि अपने बीच की एक और लाइन हो जाए, कि जिससे कि मेरे को कुछ चीज़ कम्युनिकेट करनी हो तो आप तक ईजिली पहुंच जाए, और कोई अनफोर्सिन सर्कमस्टांस अगर क्रिएट हो जाए तो उसमें कम से कम हम साथ मिल करके, अ, सर्वाइवल तो हमारा इंश्योर कर पाएंगे, राइट। खैर मुद्दा आ जाता है, रशिया का इन्वेजन हुआ था यूक्रेन में, ठीक है, 2014 में, और रशिया ने वहाँ से Crimea, Crimean peninsula take over कर लिया था। तब से लेकर वेस्ट और रशिया के बीच की रिलेशनशिप थोड़ी सी बिगड़ चुकी थी, पर वही चीज़ है अभी इस मुद्दे पर भी हो सकता है जहाँ तक है बातचीत हो जाएगी यूएस और रशिया के बीच में। इसके अलावा वॉशिंगटन और मॉस्को की जो कॉन्फ्लिक्चुअल, that means दोनों के बीच में जो लड़ाई वाला जो मुद्दा है वो देखो हमेशा इंडिया के लिए चिंता का कारण बना है। क्यों? क्योंकि इंडिया ने जब से एलपीजी पॉलिसी अडॉप्ट किया तब से यूएसए के साथ रिलेशन इंडिया के अच्छे हुए हैं, और दूसरी तरफ मॉस्को ने यूएसएसआर की लेगेसी कंटिन्यू की है, और मॉस्को देखो, अम, मॉस्को जो यूएसएसआर हुआ करता था उसके रिलेशन इंडिया के साथ अच्छे थे, तो इंडिया के लिए तो दोनों ही ज़रूरी है। अब ये दोनों अगर बैठ करके बात करते हैं ना, इससे ज़्यादा रिलीफ की कोई बात होती नहीं है इंडिया के लिए, ठीक है। अब आ जाओ मेन इंडिया रशिया रिलेशन के लिए। अब देखो सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है ना, हम डिफेंस टाइज में तो बहुत अच्छे एंगेज कर रहे हैं एक दूसरे, मतलब, अ, रशिया से हम बहुत कुछ खरीदते रहते हैं, पर इकोनॉमिक डोमेन की बात करें, अ-, अदर सेक्टर्स में अगर ट्रेड की बात करें तो वो एबिस्मल कंडीशन है, वो कंडीशन इतनी ज़्यादा सुपीरियर या इतनी ज़्यादा एनकरेजिंग नहीं है। अभी तक जब से रशिया बना है ना 1989 के डिसइंटीग्रेशन के बाद में, यूएसएसआर के डिसइंटीग्रेशन के बाद में लगभग 20 समिट्स हो चुकी हैं। एनुअल समिट्स होती हैं, हमारे प्राइम मिनिस्टर वहाँ जाते हैं रशिया, और रशियन प्रेसिडेंट इंडिया आते हैं। तो बोला 20 समिट हो चुकी है, ठीक है, और उन 20 समिट में बहुत बार बात हो गई भाई हमें ट्रेड एनहेंस करना है, इन्वेस्टमेंट को इंक्रीज करना है, पर प्रोग्रेस बिल्कुल भी नहीं हो पा रही है जितनी चाहिए थी। अभी अगर रियलिटी देखें तो इंडिया रशिया एनुअल ट्रेड कितने का है, केवल 10 बिलियन डॉलर्स का, जबकि रशिया का चाइना के साथ ट्रेड कितना है, 100 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा। तो आप देख लो इंडिया और रशिया के ट्रेड टाइज कितने वीक हैं। इसके अलावा इंडिया के ट्रेड टाइज देखो यूएस और चाइना के साथ में 100 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा है। मतलब हम चाइना से दुश्मनी तो रखते हैं, एक तरफ तो बॉर्डर डिस्प्यूट है, पर दूसरी तरफ हमारी जो ट्रेड एंगेजमेंट है वो चाइना के साथ लगातार बढ़ रही है। जितना कि हम रशिया के साथ एंगेज कर सकते हैं इजीली उतना नहीं है। That means India Russia trade ties stagnant है, फंसी पड़ी हुई है, बिल्कुल भी मूवमेंट एनकरेजिंग नहीं है। और दूसरी तरफ इसके पीछे कारण क्या है, वो है कि रशिया के जो बिजनेसमैन हैं, बिजनेस एलिट्स हैं, वो तो देखो यूरोप और चाइना पे फोकस करते हैं, और इंडियन कॉरपोरेट्स हैं, इंडियन जो बिजनेस एलिट्स हैं वो फोकस करते हैं अमेरिका और चाइना पे। तो कन्वर्जेंस आ ही नहीं रही है। इंडिया और रशियन जो बिजनेस हाउसेज हैं उनके बीच में कोई कन्वर्जेंस ही नहीं आ रही है कि रशिया इंडिया पे फोकस करे या इंडिया रशिया पे फोकस करे, तो कहाँ से ट्रेड टाइज इंक्रीज होगी। इसके अलावा रशिया इस चीज़ को भी जानता है अच्छे से कि जो पावर रिलेशन चल रहा है, ग्रेट पावर रिलेशन चल रहा है, जिसमें दो ध्रुव, जिसमें एक तरफ तो है चाइना, एक तरफ है यूएसए, दोनों के बीच में ज़बरदस्त राइवलरी चल रही है। तो उस केस में रशिया ये भी जानता है कि भाई हमें कैसे भी करके चाइना को भी इतना पावरफुल होने के चलते हमें खुद को सब एक सबॉर्डिनेट बन के नहीं रहना है, क्योंकि सीधी सी बात है रशिया की डिमांड क्या है, भाई हमारी वैल्यू हो, हमें रिकॉग्नाइज करे कि हाँ हम भी वर्ल्ड पावर है, है कि नहीं। तो ऐसे में रशिया इस चीज़ को लेकर के बहुत ज़्यादा कॉन्शियस है। इसी चीज़ को चलते हैं रशिया के कॉन्फ्लिक्ट देखो, जापान, यूरोप, यूएस इनके साथ में लगातार चल रहा है। तो इन चीज़ों के चलते रशिया अपनी रिलेशनशिप क्लोज बनाया जा रहा है किसके साथ में, बीजिंग के साथ में। पर यह भी पता है कि चाइना की इकोनॉमी कितनी है जी, 15 ट्रिलियन डॉलर्स की, जो कि रशियन इकोनॉमी का लगभग 10 गुना है। तो ये भी ध्यान रखना ज़रूरी है, इसीलिए तो बैलेंस बनाने की कोशिश करता है। अब जैसे ईस्ट एशिया समिट की बात करते हैं, ईस्ट एशिया समिट, हाँ ईस्ट एशिया समिट की बात करते हैं, जैसे फार ईस्ट की, है ना, जहाँ पर रशिया साइबेरिया के बिल्कुल ईस्टर्न पार्ट में, जापान की तरफ वाला जो एरिया ना, उस तरफ डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ करना चाहता है। तो उस केस के लिए वहाँ पर इंडिया को रशिया ने इनवाइट किया कि आप आओ यहाँ पर और यहाँ पर इन्वेस्ट करो। क्यों? क्योंकि उस वाले एरिया में चाइनीज़ इन्वेस्टमेंट इतना ज़्यादा हो गया है कि आने वाले टाइम पे चाइना अगर क्लेम कर ले कि भाई ये एरिया तो हमारा है, हमारे तो कई पुश्तें यहाँ पर बीत चुकी है, हमारे लोग यहाँ पर रहते हैं, जैसे साउथ चाइना सी को बोलता है ना कि हमारी ये एंशिएंट लेक है, बोलो उसी तरीके से क्लेम ना कर ले, इसलिए रशिया बहुत अलर्ट होकर चल रहा है, इसीलिए इंडिया के साथ में अपनी एंगेजमेंट को बिल्कुल वीक नहीं करता। दूसरी तरफ यूएसए के साथ में भी अपनी एंगेजमेंट थोड़ी बहुत मोर और लेस कंटिन्यू रख रहा है। उसके पीछे यही मुद्दा है कि चाइनीज़ इकोनॉमी रशियन इकोनॉमी के सामने बहुत ही ज़्यादा बड़ी है, तो उसको कैसे कंट्रोल करेगा रशिया, है ना। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत सोच समझ करके रशिया जो है वो एक न्यूट्रल रोल प्ले कर रहा है, फिर चाहे वॉशिंगटन के साथ रिलेशन हो। अब देखो वॉशिंगटन और वेस्ट मतलब यूरोपियन कंट्रीज मिलकर के अगर रशिया पे दबाव बनाते हैं ना, तो उसको मजबूरन फिर चाइना की तरफ जाना पड़ता है। तो ऐसे में इंडिया और रशिया की जो कॉपरेशन है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चाहे यूएस अपनी तरफ से कितनी ही ताकत लगाए, इनकी रिलेशनशिप बिल्कुल डाउन नहीं होगी। पर यह भी है कि रशिया और चाइना की रिलेशनशिप है वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होती चली जा रही है और दिल्ली उसमें कोई भी रुकावट नहीं लगा सकता। मतलब एक दूसरे के बेस्ट फ्रेंड्स एक दूसरे के ऊपर दबाव नहीं बना पा रहे हैं, पर वही चीज़ है कि इस चीज़ के चलते मुश्किलें तो हैं ही। क्या दोनों कंट्रीज़ के बीच की रिलेशनशिप जितनी हाइट्स पे पहुंचनी चाहिए उतनी हाइट्स पे नहीं पहुंच पा रही है। तो इसके लिए देखो दिल्ली और मॉस्को इनको साथ मिलकर के प्रॉपरली अपनी कॉमर्शियल टाइज को एनहेंस करने की ज़रूरत है। मंडे की जो समिट है इसमें जो भी Bilateral डिफेंस टाइज हैं इनके अलावा दोनों के बीच में इकोनॉमिक कॉपरेशन भी होना चाहिए, केवल बातचीत नहीं, ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंटेशन भी होनी चाहिए, बेटर अंडरस्टैंडिंग डेवलप होनी चाहिए दोनों के बीच में। और दोनों के लिए अफगानिस्तान और इंडो पैसिफिक रीजन जो है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट सेगमेंट है जहां पर और ज़्यादा एंगेजमेंट बढ़ाई जा सकती है मॉस्को और दिल्ली के बीच में। ठीक है, तो ये पूरा डिटेल में हमने देखा इंडिया रशिया रिलेशन को, एंगल्स भी देख लिए, करंट सिनेरियो भी समझा। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है Tehran's white flag. White flag का मतलब शांति का एक मैसेज। ये लिखा है आर्टिकल दीपिका सारस्वत जी ने। इनका ये कहना है कि ईरान का नया डेलीगेशन अभी वियना ऑस्ट्रिया की कैपिटल में पहुंच चुका है और वहां पर सेवेंथ राउंड की बातचीत होगी, जिसमें कि जो जैकपोआ जे सी पी ओ ए, जिसको हम न्यूक्लियर डील भी बोलते हैं, ईरान न्यूक्लियर डील, उसके ऊपर फिर से बातचीत होगी और इसकी फुल फॉर्म होगी joint comprehensive plan of action. अब इसमें बात ऐसी है कि बहुत सारी एप्रीहेंशंस हैं, बहुत सारे डाउट्स हैं दोनों ग्रुप्स के बीच में। देखो ये मीटिंग, ये जो एग्रीमेंट था ना जे सी पी ओ ए, ये साइन हुआ था 2015 में, जिसमें एक तरफ तो थे P five plus one, P five का मतलब हो गया यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के पांचों परमानेंट मेंबर, जिनके नाम है US, UK, US, US, UK, France और इसके अलावा चाइना और एक रशिया और plus one that means Germany. तो इन पाँचों छहों ने मिलकर के एग्रीमेंट साइन किया था 2015 में ईरान के साथ में कि भाई आपके ऊपर जो जितने भी इकोनॉमिकल सैंक्शंस लगाए हुए हैं वेस्टर्न कंट्रीज़ के द्वारा वो लिफ्ट कर दिए जाएंगे और बाकी आप जो अपनी न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ हैं उनको ज़्यादा इंक्रीज़ नहीं करोगे। मुद्दा बड़ा शांति से चल रहा था, पर तब बीच में आ जाता है डोनाल्ड ट्रंप की एंट्री और डोनाल्ड ट्रंप ने 2018 में अनाउंस कर दिया कि जी भाई हम तो बाहर निकलते हैं, हमें ज़रूरत नहीं है इस ट्रीटी की। बोले ये जो ट्रीटी है ये बोले 10 साल के लिए साइन की गई है, 10 साल बाद में आप इकोनॉमिकल एंगेजमेंट अगर ईरान के साथ कंटिन्यू रखोगे तो बोले ईरान पैसे वाला भी बन जाएगा, प्रॉस्पर भी हो जाएगा और 10 साल बाद में जैसे ही ये ट्रीटी खत्म होगी तो उसके बाद में ये ईरान अपनी न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को और एनरिच कर लेगा। तो बोले ये तो नुकसान की बात है। तो डोनाल्ड ट्रंप ने क्या कहा, बोला हम तो विड्रॉ करते हैं और एक नई न्यूक्लियर डील साइन होनी चाहिए जो कि ईरान पे लाइफ टाइम के लिए इम्पोज करनी चाहिए। और वो लाइफ टाइम वाला मुद्दा ऐसा हुआ कि इधर तो यूएस का विड्रॉ करना हुआ पी फाइव प्लस वन में से, और इधर ईरान ने भी मौका देख लिया और अपनी न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को एनरिच करना शुरू कर दिया। और इसी चीज़ को कंटिन्यू करो, अभी जो करंट रिजीम चल रहा है ईरान में, ठीक है, रईसी करके वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, तो उनका जो रिजीम चल रहा है वो उसकी तरफ से अपनी तरफ से पहल की जा रही है, पर पहल से पहले उन्होंने अपनी, अपनी तरफ से बहुत हद तक न्यूक्लियर एनरिचमेंट इंश्योर कर लिया है और अब नेगोशिएशंस के लिए अपना खुद का डेलीगेशन भेजा है वियना, ऑस्ट्रिया की कैपिटल, जहां पर यूनाइटेड नेशन के अंडर में आई ए ई ए, ठीक है, इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, जिसका हेडक्वार्टर वियना में ही है, वहां पर अब बातचीत होगी जिसमें ये सेवेंथ राउंड होगा कि कैसे भी करके एक न्यूक्लियर डील फाइनलाइज हो जाए, जिससे कि ईरान जो है वो तो ये चाहता है कि हमारे ऊपर जो इकोनॉमिक सैंक्शंस लगे हुए हैं वो फ्री हो, और दूसरी तरफ ये जो दूसरी काउंटर पार्टीज़ हैं जिनको हम यहाँ पर पी फाइव प्लस वन बोल रहे हैं, जिसमें मेन है यूएसए, तो ये यूएसए ये चाहता है कि ईरान की जो न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ हैं उनको कैसे भी करके कंट्रोल में लाया जाए, ठीक है। तो ये है पूरा मुद्दा मेन। तो देखो इसमें अलग-अलग, अ, सेगमेंट्स है, जैसे एक पॉइंट तो यहाँ पर ही आ रहा है कि ईरान में करज सेंट्रीफ्यूग मैन्युफैक्चरिंग सेटअप है, ठीक है, करज करके न्यूक्लियर फैसिलिटी, वहाँ पर आप देखो कि ईरान ने पिछले चार महीनों के अंदर, पिछले चार महीनों के अंदर यहाँ पर आप देख सकते हो ईरान ने अपना स्टॉक पाइल जो है न्यूक्लियर एनरिचमेंट का, यूरेनियम एनरिचमेंट का, उसको 60% तक डेवलप कर लिया है। तो ये अपने आप में बहुत ही ज़्यादा कंसर्निंग इशू है। इस मुद्दे को लेकर के जब international atomic energy agency I A E A, जिसको अब न्यूक्लियर वॉचडॉग भी बोला जाता है, यूएन का न्यूक्लियर वॉचडॉग, तो उसने अपनी तरफ से कंसर्न रेज किए थे कि भाई हमें इन्वेस्टिगेट करने दो, आप क्या कर रहे हो यहाँ पर करज न्यूक्लियर फैसिलिटी पे। तो ईरान ने बिल्कुल मना कर दिया। फिर मुद्दा ये था कि ब-, ईरान ने क्यों पिछले चार महीनों के अंदर ये अपनी न्यूक्लियर एनरिचमेंट को स्पीड अप किया, उसके पीछे ये था कि जून 2021 में एक सबोटेज हुआ था। सबोटेज का मतलब थोड़ी तोड़ फोड़ मार धाड़ इस तरीके से हुई थी ईरान में, और जिसके पीछे एलिगेशंस लगे थे एक तो इसराइल पे, और बोला इसराइल को सपोर्ट किया था यूएसए ने। ठीक है, तो इस तरीके से क्या है, क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा रेज हो गए और ईरान को अपनी सिक्योरिटी इंश्योर करने के चलते, जैसे ईरान ने अपनी तरफ से स्टेटमेंट दिए कि बोले हम भी तो हमारी सिक्योरिटी करेंगे, पर ये बात नहीं बोली कि हमने न्यूक्लियर एनरिचमेंट कर दी। ये तो इंटेलिजेंस के बेसिस पे पता है कि हाँ जी साठ परसेंट तक न्यूक्लियर एनरिचमेंट अचीव कर लिया है इस करज सेंट्रीफ्यूग मैन्युफैक्चर वर्कशॉप में। अब मुद्दा क्या आ जाता है कि ईरान तो न्यूक्लियर ही अपने आप न्यूक्लियर पॉइंट ऑफ व्यू से अपने आप को स्ट्रॉन्ग किए जा रहा है, और दूसरी तरफ इंटरनेशनल पीस को स्टैब्लिश करने के लिए यूएसए अपनी तरफ से बातचीत करना चाह रहा है। पर ये सातवें राउंड की अब बातचीत होगी तो इसमें क्या आउटकम निकलेगा वो तो टाइम बताएगा। बाकी जो रईसी एडमिनिस्ट्रेशन है, ईरान का जो प्रेसिडेंट है रईसी है ना, उनके द्वारा तो ये है कि ईरान की इकोनॉमी को कोई झटका ना लगे फ्यूचर में, वो तो ये इंश्योर करना चाहते हैं। और दूसरी तरफ जो काउंटर पार्ट्स है जो इस मीटिंग में पार्टिसिपेट कर रहे हैं वेस्टर्न कंट्रीज, वो ये चाहते हैं कि ईरान की न्यूक्लियर फैसिलिटीज़ को कंट्रोल किया जाए। देखो जेसीपोआ के बारे में तो आपको मैंने पहले बता दिया कि किस तरीके से कब क्या एग्रीमेंट हुए थे, क्या इसमें चल रहा है। ओके, इसके अलावा अगर देखें तो ईरान जो है अपने गल्फ नेबर्स के साथ में भी थोड़ा बहुत बातचीत करना फिर से शुरू कर रहा है, जिसमें मेन तो आ जाते हैं सऊदी अरब और इसके अलावा एक कंट्री और है दैट इज यूएई, जो कि सुन्नी डोमिनेटेड कम्युनिटी है। दूसरी तरफ ईरान है वो शिया डोमिनेटेड कम्युनिटी है। तो इनके बीच में एक ये भी मुद्दा चलता रहता है, इस्लामिज्म के दो एथनिक ग्रुप्स, ठीक है, दो सेक्ट्स, दोनों के बीच में आइडियोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट, और इसी कॉन्फ्लिक्ट का एक नुकसान उठा रहा है यमन। वहां पर हौथी रिबेलियन, उनको तो सपोर्ट करता है ईरान, और दूसरी तरफ वहां की जो सरकार है उसको सपोर्ट करता है सऊदी अरब। इनके बीच में भी लड़ाई चलती है और बर्बादी हो रही है यमन की बहुत बुरे तरीके से, सिविल वॉर की वजह से वहां पर भुखमरी फैली हुई पड़ी है। ठीक है, तो ये चीज़ है। अब देखने वाली बात यह है कि आउटकम क्या निकलता है, पहली चीज़। दूसरा, गल्फ कंट्रीज के साथ में अपनी निगोशिएशंस कैसे करता है ईरान। तीसरी बात कि न्यूक्लियर टॉक्स में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाला की प्लेयर है दैट इज इजराइल. अब इजराइल जो है वो अपनी तरफ से पूरी ताकत लगाएगा कि किसी भी तरीके से ईरान और यूए जो ये यूएस के बीच में या फिर यूके के बीच में जो बातचीत हो रही है इसको रोका जाए वियना में। क्योंकि सीधी सी बात है, एक ट्रायंगल बनता है वेस्ट एशिया के अंदर, एक तो ईरान जो कि ज्यू डोमिनेट, ईरान जो कि शिया डोमिनेटेड कम्युनिटी है, एक सऊदी अरब और यूएई जो कि सुन्नी डोमिनेटेड कम्युनिटी के कम्युनिटी कंट्री है, और तीसरा आ जाता है आपका इजराइल। अब इजराइल जो है वो इधर सऊदी अरब के साथ तो अपनी सेटिंग अच्छी बिठा करके रखने लग गया, क्योंकि इसमें क्या है यूएसए की मीडिएटरशिप है, दोनों के बीच में एक लिंक का काम कर रहा है यूएसए। पर इधर ईरान की अगर बात करो तो इजराइल बिल्कुल वन टू वन आमने सामने खड़ा रहता है, चाहे इस मुद्दे को उठा करके आप पहुंच जाओ लेबनान में, लेबनान में या सीरिया में। सीरिया में अभी आप देख सकते हो कि वहाँ पर जो असद रिजीम है उसको तो ईरान पूरा सपोर्ट कर रहा है, जबकि दूसरी तरफ अगर देखें तो सऊदी अरब और ये इसराइल ये अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं कैसे भी करके कि इसको उखाड़ के फेंका जाए असद रिजीम को, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में अगर देखो तो क्लियर कट यही निकल के आता है कि इसराइल जो है वो ईरान की पकड़ को बिल्कुल वीक देखना चाहता है। तो उस केस में अब ये बातचीत होगी ना, इस बातचीत में इसराइल जो है जिसकी कैपिटल तल, तल अवीव है, वो अपनी तरफ से अपने अलाइज यूएस और यूके पे दबाव बनाएगा कि भाई आप ये एग्रीमेंट मत करो, ये एग्रीमेंट बहुत ही ज़्यादा गलत साबित हो जाएगा आपके साथ में। अब देखो टाइम बताएगा क्या होगा क्या नहीं होगा। फिलहाल जो इक्वेशन है वो हमने समझ ली। बाकी हाँ, यूएई के साथ में एंगेजमेंट ईरान ने अपने थोड़े इंक्रीज करने की बात की है, और जहाँ तक है रियाद, सऊदी अरब में भी अब बातचीत थोड़ी सी अच्छी हो रही है ईरान की कि हाँ भाई हम एंगेजमेंट प्रॉपर करेंगे। सबसे बड़ी ईरान को प्रॉब्लम जो है ना इस गल्फ एरिया में वो ये है कि ये सऊदी अरब, यूएई अपने आप को पावरफुल समझते हैं, ईरान को रिकॉग्नाइज नहीं करते, और ईरान वहाँ पर अपना रिकॉग्निशन चाहता है एक इंपॉर्टेंट स्टेक होल्डर के तौर पे, ठीक है ना। तो ये थोड़े से गैप्स हैं अंडरस्टैंडिंग को लेकर के, जियोपॉलिटिकल इश्यूज को लेकर के, ठीक है ना। आगे चलते हैं। अब आप एक काम करो, अब इतना इक्वेशन हमने समझ लिया, ठीक है। अब आप बताओ इंडिया का क्या एंगल है, थोड़ा दिमाग लगाओ, ठीक है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है my right to breathe. Article को लिखा है अशोक गुलाटी जी ने। इनका ये कहना है कि जी जब से मैंने जन्म लिया है तब से लेकर अब तक मेरी लाइफ एक्सपेक्टेंसी की बात करूँ ना तो मेरे तीन साल तो मेरी ज़िंदगी के कम हो चुके हैं, क्योंकि एनसीआर वाले रीजन में कितना बुरे तरीके से गैसेस क्रिएट हो रही हैं और कितना पॉल्यूशन हो रहा है, और एक तरीके से दिल्ली को तो गैस चैम्बर बना के छोड़ दिया है। सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट जजेस ने भी अपनी तरफ से कहा है कि दिल्ली और सेंट्रल, दिल्ली की सरकार और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो एनफ काम नहीं कर रही है, क्योंकि सिचुएशन बिगड़ती ही चली जा रही है, ठीक है। जी ट्वेंटी कंट्रीज़ की अगर कैपिटल सिटीज़ की बात करो तो उसमें सबसे घटिया अगर एयर क्वालिटी है तो वो इंडिया की कैपिटल दिल्ली की ही है, ठीक है। एक नवंबर से पंद्रह नवंबर के बीच में अगर देखो तो एयर क्वालिटी इंडेक्स में दिल्ली क्या स्कोर कर रहा था, तीन सौ बारह। और उसी टाइम पर आप देखोगे world air quality index project, उसमें दूसरी सिटीज़ से अगर हम कंपेयर करें तो उसके तहत ये पता पड़ रहा है कि बीजिंग में इक्यानवे स्कोर था, ब्यूनस आयर्स जो कि अर्जेंटीना कैपिटल 26, कैनबरा ऑस्ट्रेलिया 20, साओ पाउलो ब्राजीलिया की जगह देखो, ब्राजीलिया मतलब ब्राज़ील की बात करो तो उसकी जगह अगर साओ पाउलो देखो तो वहाँ पर 18, Ottawa that is in Canada 28। तो इस तरीके से आप देख सकते हो कि दिल्ली का हाल क्या है।
इंडिया बिल्कुल आउटलायर है, जितना कमिटमेंट किया गया है उसके हिसाब से बिल्कुल भी परफॉर्मेंस या फिर रिजल्ट हमें नहीं दिख रहा है। और इस चीज़ के लिए हमें थोड़ा और अगर समझें तो वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020 के तहत जो I Q air Swiss organisation के द्वारा जो अपनी तरफ से जो लिस्ट डिक्लेयर की गई है ना कि भाई वर्ल्ड की 30 मोस्ट पॉल्यूटेड सिटीज़ कहाँ कहाँ पर हैं, तो बोलो उनमें से 22 तो इंडिया में ही मिली है। इसका मतलब क्या हो गया, ये प्रॉब्लम जो है एयर क्वालिटी की खराबी की, ये दिल्ली तक ही कन्फाइंड नहीं है, हमारे पूरे देश में फैली हुई है। ठीक है, एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री की बात कर लो या फिर आप U N, U N F C C C के अंडर में बातचीत कर लो, यहाँ पर मेन जो कल्प्रिट दिखाई दे रहा है वो आ रहा है coal based thermal power plants, कि हमारे यहाँ पर जितना भी ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन होता है उसका 44% एमिशन तो ग्रीन हाउसेस का कहाँ से होता है, coal based thermal power plant से। ठीक है, दूसरे नंबर पे आ जाता है कंस्ट्रक्ट मैन्युफैक्चरिंग और कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ जो कि 18%, एग्रीकल्चर 14%, ट्रांसपोर्ट 13% और इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस की बात करें तो वो 8% तक, और वेस्ट बर्निंग की बात करें तो 3%। ये आपके सामने कॉम्बिनेशन आ गया। इसका मतलब क्या है, सबसे ज़्यादा कौन एमिट कर रहा है, coal based thermal power plant. तो ऐसे में हमें कोल एनर्जी के पे जो डिपेंडेंसी है उसको रिड्यूस करने की ज़रूरत है। वो बात ठीक है कि ग्लासगो में अभी कॉप 26 हुई तो हमारे प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा है कि हम हमारे यहाँ पर रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज का जो कंट्रीब्यूशन है इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन में 2030 आते आते 50% तक हम राइज कर देंगे। पर अभी इमीडिएटली क्या किया जाए, इमीडिएटली तो हमारे सामने बहुत प्रॉब्लम है। पर सवाल ये है कि ये जो अचीवमेंट का जो हमने टारगेट रखा है इनको अचीव करने का काम कौन करेंगी, बोले प्राइवेट कंपनियां। बोले कंपनियां अगर करेगी काम तो वो तो केवल बेनिफिट पे ध्यान देंगी। और दूसरा वो, और इसमें यह भी है कि कंपनियां अपने सोलर पावर प्लांट लगाएंगी, बड़े-बड़े जो ग्रिड्स हैं वो इंस्टॉल करेंगी। जैसे जोधपुर का भड़ला गांव है एक, है ना, मैं आपको बताता हूँ, जोधपुर का भड़ला गांव, वहाँ पर वर्ल्ड का सबसे बड़ा सोलर पावर ग्रिड है वो इंस्टॉल हो चुका है और वहाँ पर 36 से ज़्यादा कंपनीज ने इंस्टॉल इन्वेस्टमेंट किया है। बड़ा सा, मतलब एक खेत देखते हो ना बड़े-बड़े, उसी तरीके से बड़ा सा सोलर पैनल्स का एक बड़ा पार्क बनाया है, सोलर पार्क है वो, ठीक है, तो वर्ल्ड का सबसे बड़ा है। तो आने वाले 25 सालों में ज़मीन का जो यूज़ है, जो बैरन लैंड है, डिग्रेडेड या फिर लेस फर्टाइल लैंड्स हैं, उनका देखो यूज़ किया जाएगा सोलर एनर्जी प्रोडक्शन के लिए, और उनमें मेनली जो कंपनियां हैं वो इन्वेस्टमेंट करेंगी, ठीक है। अब सवाल ये आ रहा है कि अगर हम रियलिटी में देखें तो अगर कंपनियां ही अगर इन्वेस्ट करेंगी तो उससे देखो जितना हमें अचीवमेंट चाहिए, जितना हम सक्सेस गेन करना चाहते हैं सोलर एनर्जी प्रोडक्शन में वो नहीं हो पाएगा। उल्टा उससे नुकसान और हो सकता है कि ज़मीन है उसकी कमी आ रही है। ठीक है, वैसे तो हमें पता है कि वर्ल्ड की टोटल पॉपुलेशन का 18 टू 19% पॉपुलेशन इंडिया में रहती है और वर्ल्ड की टोटल ज्योग्राफिकल एरिया की बात करें तो इंडिया के पास में 2.14 या सवा दो परसेंट के लगभग ही एरिया है। तो वैसे ही लैंड रिसोर्सेज पे हमारे कितना प्रेशर है, और रही सही में अगर कंपनी ज़मीन खरीद खरीद करके बड़े बड़े सोलर parks इंस्टॉल कर देगी तो फिर उसके बाद में वो ज़मीनें काम कैसे आ पाएगी। तो इसके लिए क्या तरीका है? इसके लिए तरीका राइटर ये बताना चाह रहे हैं कि हमें फार्मर्स के फार्म्स में इस तर ये सोलर एनर्जी इंस्टॉलेशन को हमें प्रमोट करना चाहिए। एक चीज़ बड़ी अच्छी है वो ये कि थर्मल पावर जो है उसके कंपैरिजन में सोलर पावर थोड़ी सस्ती होने लग गई है। पर इसके लिए क्या किया जाए, गांव में जो फार्मर्स रहते हैं उनके खेतों में इस सोलर एनर्जी के पैनल्स जो हैं उनको इंस्टॉल करने के लिए उनको एनकरेज करना चाहिए। जैसे कि सोलर ट्रीज लगा दिए जाएँ। ठीक है, सोलर ट्रीज लगाएंगे तो क्या होगा, एक अच्छी खासी हाइट पे सोलर पैनल्स इंस्टॉल कर देंगे तो क्या होगा कि नीचे की जो फसल है उसको एक तो धूप की कमी नहीं आएगी, तो फसल भी अच्छे से जन बन पाएगी, और तीसरा ये इलेक्ट्रिसिटी भी फार्मर्स अपने खेत में प्रोड्यूस कर पाएंगे, तो ये तीसरी क्रॉप हो जाएगी, थर्ड क्रॉप। तो बोला इससे क्या होगा, बोले जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का टारगेट है कि 2022-23 में फार्मर्स की इनकम को हम दो डबल करना चाहते हैं, बोलो वो तभी अचीव हो पाएगा। कैसे? दो क्रॉप्स, तो एक तो रबी एक खरीफ, ये तो हो ही गया। इसके अलावा आप देखते हो कि हमारे यहाँ पर एक तरीके से मोनोकल्चर की बजाय मल्टीकल्चर, या फिर आप कह सकते हो कि दो या दो से ज़्यादा जो खेती करने के लिए हम फसलें हैं वो करते हैं एक साथ, ठीक है, मिक्स मिक्सिंग में हम करते हैं, ठीक है। तो उससे बोला फार्मर्स को बहुत फ़ायदा होगा। इसके लिए दिल्ली गवर्नमेंट ने अपनी तरफ से एक उजवा के वी के लैंड यूज़ के लिए अपना प्रोग्राम शुरू किया, जिसमें ये जिसका रिजल्ट ये है कि फार्मर्स जिन्होंने भी दिल्ली गवर्नमेंट की इस प्रोग्राम का यूज़ किया ना, जिसमें अपने खेतों में उन्होंने ये सोलर पैनल्स इंस्टॉल किए, तो उनकी इनकम एक लाख रुपए पर एकड़ के हिसाब से इंक्रीज़ हुई है। ये सोलर फार्मिंग है ना, इसको प्रमोट करने की बात कह रहे हैं यहाँ पर राइटर, ठीक है। इसके आगे अगर देखें तो दिल्ली में पॉल्यूशन के हाल देखें तो दिल्ली में रहने वाले लोग तो देखो हालत वैसे ही ख़राब है, तो ऐसे में system of air quality forecasting and research सफ़र के हिसाब से भी देखें तो दिल्ली की एयर क्वालिटी जो है वो डे टू डे डिफ़र करती है। एक पीक टाइम आया जिस टाइम पर मैक्सिमम कंट्रीब्यूशन रहा था स्टबल बर्निंग का, ठीक है। तो स्टबल बर्निंग की वजह से इवन मैं जयपुर में बैठा हूँ, जयपुर में बैठे बैठे मैंने खुद ने एक्सपीरियंस किया कि यहाँ पर भी बिल्कुल, क्योंकि ज़्यादा दूर नहीं है जयपुर दिल्ली से, ठीक है, तो यहाँ पर भी बिल्कुल चारों तरफ धुआं ही धुआं था और कुछ ही नहीं था। इवन मेरे पास वाली जो पहाड़ी मैं बार बार बोलता रहता हूँ, अरावली हिल्स का एक पार्ट है यहाँ पर दिखाई देता है जयपुर में, राइट, तो वो बिल्कुल गायब, दिख ही नहीं रहा है बिल्कुल, ठीक है। तो ये सिचुएशन दिल्ली में जब थी तो उसके पीछे एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा था स्टबल बर्निंग का, तो इसको भी टैकल करने के लिए राइटर यहाँ पर अपनी तरफ से सजेशन दे रहे हैं।
और उसके लिए क्या किया जाए कि जो ये राइस फार्मिंग होती है ना, पैडी की फार्मिंग, बोला इसको हमें कंट्रोल करना चाहिए। इसके लिए क्या किया जाए, वही कि प्रॉपर मैनर में आसपास की जो सरकारें हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट खुद ही, दिल्ली की सरकार बैठे, फिर बाद में यूपी, फिर बाद में पंजाब, हरियाणा या राजस्थान के जो नॉर्दर्न वाले स्टेट्स हैं जहाँ पर खेती होती है चावल की, उनको साथ में बैठ कर के एक प्लान जो बने हुए हैं ना उनको इम्प्लीमेंट कर दो, या कुछ कमियां हैं उन प्लान्स में तो उनको करेक्ट कर दो, जिससे कि ये स्टबल बर्निंग का मुद्दा भी सॉर्ट आउट हो जाए। और दूसरा, चावल जो है वो बहुत ज़्यादा वाटर गजलिंग क्रॉप है, that means बहुत ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट होती है इस, इसको, तो ऐसे में वाटर टेबल भी लगातार डिक्लाइन कर रहा है। तो ऐसे में stubble burning, water table decline, दोनों मुद्दों को सॉर्ट आउट करने के लिए जो क्रॉपिंग पैटर्न है उसको भी चेंज करने की ज़रूरत है। एक और फ़ायदा क्या हो जाएगा अगर राइस की बजाय कुछ और एग्रीकल्चरल प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हैं एनसीआर के आसपास वाले जो किसान हैं वो, इससे जो मीथेन गैस और गैस और जो नाइट्रस ऑक्साइड गैस है, इसकी वजह से जो कि ग्रीन हाउस इफेक्ट क्रिएट करती हैं, ग्लोबल वार्मिंग में इनका कंट्रीब्यूशन आ रहा है, तो बोलो उससे भी हम बच पाएंगे। तो राइस कल्टीवेशन की बजाय दूसरे जो ऑप्शंस हैं वो भी यूज़ किए जा सकते हैं। देखो अशोक गुलाटी जी बिल्कुल अब, आ, कह सकते हैं ना, ये फार्म लॉज जो आया अब रिपील हो गए अब तो, बाकी तीन फार्म लॉज जो आए थे ना उनके बिल्कुल फेवर के आदमी हैं। इन्होंने हमेशा अपने आर्ग्यूमेंट्स में एक ही चीज़ कही है कि बोला किसान समझ नहीं रहे हैं, इनको थोड़ा बहुत ये देखने की ज़रूरत है कि अपनी तरफ से अगर देखें तो लॉन्ग टर्म में बहुत बेनिफिट थे इनके, ठीक है, इकोनॉमिकली भी बेनिफिट हो सकते थे और इकोलॉजिकली भी इनके लिए बेनिफिट हो सकते थे, पर वही चीज़ अब तो रिपील हो गए, ठीक है ना। खैर आ जाओ फिर से। इसके अलावा फॉसिल फ्यूल के ऊपर भी हमें थोड़ी सी डिपेंडेंसी रिड्यूस करने की ज़रूरत है। कैसे? इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को और हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन बेस्ड जो व्हीकल्स हैं उनको हमें प्रमोट करना चाहिए। देखो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को प्रमोशन के लिए तो सिंपल सा तरीका क्या है, एक तो सब्सिडी दो जिससे कि सस्ते में लोग ज़्यादा से ज़्यादा खरीद सके इलेक्ट्रिसिटी का। इवन मैं खुद अपना बता रहा हूँ कि मैं खुद ये सोच रहा हूँ कि कैसे भी करके ये थोड़ा सस्ता हो जाए। तो मेरे जो एक दो रिलेटिव्स हैं वो बोल रहे हैं कि हम बाइक ले लें, उनको होल्ड पे रख रखा है। मैंने कहा थोड़े दिन रुक जाओ कि आप कैसे भी करके वेट कर लो, थोड़ा सा इलेक्ट्रिसिटी, ये जो, अ, इलेक्ट्रिसिटी पैनल्स हैं चार्ज करने के लिए जो पैनल्स हैं वो इंस्टॉल हो जाएं एक तो, ठीक है, बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी है, वही राइटर यहाँ पे सजेस्ट कर रहे हैं। और दूसरा थोड़ा सस्ता हो जाए, अभी एक लाख डेढ़ लाख से कम आ रहा नहीं है कोई भी टू व्हीलर, तो वो अगर सस्ता होगा तो लोग रेडी हैं इस चीज़ के लिए, ठीक है, क्योंकि सबको इतना आइडिया तो होने लगी गया है कि जी वाकई में एक तो क्या है पेट्रोल डीजल कितने महंगे हो रहे हैं, दूसरा अगर इलेक्ट्रिसिटी थोड़ी सस्ती हो जाए, और स-, इलेक्ट्रिसिटी तो खैर सस्ती हो रही है, ये जो इंस्टॉलेशन इंफ्रास्ट्रक्चर का वो और व्हीकल्स की अगर प्राइस डाउन हो जाए और सरकार उसके लिए सब्सिडी दे दे, तो उसके लिए लोगों को स्विच कराया जा सकता है फॉसिल फ्यूल की बजाय, पहले तो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की तरफ, और फिर जैसे जैसे टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट आए तो ग्रीन हाइड्रोजन बेस्ड भी हम, अ, अ, व्हीकल्स हैं वो लॉन्च कर सकते हैं।
इसके लिए जो हॉस्पिटल्स है, पार्किंग एरियाज हैं, वहाँ पर चार्जिंग प्लेसेस हैं वो तैयार कर लिए जाएँ। तो इससे क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉब्लम को हम टैकल कर सकते हैं। इसके अलावा राइटर एक और ऑप्शन दे रहे हैं, बोला दिल्ली के आसपास का जो रिज एरिया है, ठीक है, रिज क्यों बोला जा रहा है, दिल्ली रिज बोला जाता है ना, क्योंकि दिल्ली रिज इसलिए बोला गया है, ये अरावली वाला एरिया है ना, या आप ऊपर तक चले जाओ, यूँ मानो आप दिल्ली की जो रायसीना हिल्स हैं वहाँ तक चले जाओ, उसके वेस्ट की तरफ जाओगे तो एक अलग ही पैटर्न दिखेगा आपको रिवर्स का, ठीक है। उस तरफ जैसे इंडस हो गई या फिर ज़्यादा तो जो रिवर है वो सारी की सारी वेस्टर्न फ्लो में जाती है अरेबियन सी की तरफ। और इस रिज के राइट तरफ अगर इस तरफ ईस्ट की तरफ देखो तो ये सारी रिवर जैसे गंगा, यमुना, ये हो गई चंबल, ये सारी की सारी किस तरफ जाती हैं, बे ऑफ बंगाल की तरफ। तो बोले दिल्ली रिज के एरिया में ज़्यादा से ज़्यादा एफोरेस्टेशन करवाया जाए, यमुना के दोनों किनारों की तरफ ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ पौधे लगाए जाए, इससे कि कार्बन सिंक हो पाएगा, ठीक है। तो एक ये सजेशन भी दे रहे हैं, तो प्रॉब्लम भी बता दी राइटर ने और सजेशन भी दे दिए, मुद्दा अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे चलते हैं। फिर देखो लास्ट आर्टिकल है अ कोड इन प्रोग्रेस। देखो पिछले हफ्ते की ही बात है, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजी बिल को लोकसभा ने पारित कर दिया है, जिसमें यह है कि जो फर्टिलिटी क्लिनिक्स हैं, जो कि फर्टिलिटी क्लिनिक्स हैं और साथ में जो बैंक्स हैं, स्पर्म बैंक्स हैं, उनको रेगुलेट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। देखो वैसे तो एआरटी क्लिनिक्स के लिए आईसीएमआर ने अपनी तरफ से गाइडलाइन तो 2005 में ही दे दी थी, पर उन गाइडलाइंस को कोई लीगल बैकिंग नहीं मिली हुई थी क्योंकि कोई कानून ही नहीं था। अब कानून बन जाएगा तो उससे क्या होगा, इन गाइडलाइंस को फोर्सफुली अप्लाई करना आसान हो पाएगा। नहीं तो क्या है कि कुछ ऐसे क्लिनिक, कुछ नहीं, पिछले 10 सालों के अंदर वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा अगर एआरटी क्लिनिक्स के नंबर इंक्रीज हुए हैं ना, तो वो इंडिया में ही हुए हैं, क्योंकि हमारे यहाँ पर लो फर्टिलिटी रेट बहुत ज़्यादा हो रही है, शादी यहाँ बहुत डिले से हो रही है, तो इस और साथ में सिंगल पेरेंटहुड भी बहुत ज़्यादा प्रमोट हो रहा है कि हाँ भाई एक लड़की है, एक लड़की अलग से रह करके अपनी ज़िंदगी कंटिन्यू करना चाहती है, तो उस केस में ART assisted reproductive technology clinics का बहुत ज़्यादा प्रमोशन हुआ है। तो इन चीज़ों को रेगुलेट करने के लिए ये बिल लाया गया है। अब इस बिल में जो है मुद्दा ये आ जाता है कि अभी राज्यसभा में कब ये पारित होगा, फिर उसके बाद में आगे कोई कुछ भी प्रॉब्लम है इस बिल में तो उन बिल उन प्रॉब्लम्स को कैसे सॉर्ट आउट किया जाए। जैसे कि इस मुद्दे में एक तो हाईलाइट किया है जो अपोजिशन पार्टीज़ के जो लीडर हैं उनके द्वारा ये कि एलजीबीटीक्यू कम्युनिटी को कोई रिकग्निशन नहीं दिया गया है इस एआरटी बिल के अंडर में, जो कि सुप्रीम कोर्ट का एक लैंडमार्क जजमेंट जजमेंट जिसमें कि Navtej Johar versus Union of India में यूनियन ऑफ इंडिया केस में सुप्रीम कोर्ट ने एलजीबीटीक्यूआई कम्युनिटी को बिल्कुल एकदम प्रमोट किया है कि जी कोई इशू नहीं, अगर सेम सेक्स कपल्स हैं वो अगर कंटिन्यू करना चाहते हैं अपनी लाइफ को तो बोलो उनको रिकग्निशन नहीं मिलेगा तो फिर कैसे उनकी फैमिली एक्सपेंड हो पाएगी, राइट। एक ये कंसर्न इसमें आ रहा है। इसके अलावा राज्यसभा की सेलेक्ट कमेटी के पास में ये मुद्दा जाता है क्योंकि ऑलरेडी एक बिल और चल रहा है, that is surrogacy bill. Surrogacy bill का मतलब आप जानते हो, सरोगेसी का मतलब कि किराए की कोख से संबंधित एक कानून और चल रहा है। उस मुद्दे को हम ऑलरेडी पहले डिस्कस कर चुके हैं। आप प्लीज़ दोनों वीडियोस को देखा करो, कैसे भी करके मैनेज करो, जिससे क्या है कि कुछ चीज़ें मैं वहाँ पर एक्सप्लेन कर दूँ, उन चीज़ों को वापस यहाँ पे समझाना हो बहुत लेंदी हो जाता है। दोनों वीडियोस को अगर दे, हाँ स्पीड अच्छे से कर लो। अगर आपको लगे कि जी कमेंट आते हैं कुछ कि सर आप बहुत ही कम स्पीड में एक्सप्लेन करते हो, तो मैं तो एक ही चीज़ कहूँगा, आप टू एक्स स्पीड में देख लिया करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। और अगर आपको इस स्पीड में समझ में आए तो इसमें आप मैनेज कर लो। तो पॉइंट क्या है, सरोगेसी बिल भी राज्यसभा की सेलेक्ट कमेटी के पास गया हुआ है और इधर ये एआरटी बिल है, इसको लोकसभा ने पारित कर दिया है। तो दोनों मिलकर के एक अच्छा रिजीम लेकर के आए वो ज़रूरी है। वैसे रियलिटी तो ये है कि जो assisted reproductive assisted reproductive technology के बेसिस पे जो ये प्रेगनेंसी और ये कंसीव करना, ये सारा मैस जो प्रोसेस है ना, ये बहुत महंगा पड़ता है सरोगेसी के कंपैरिजन में। पर सरोगेसी को हमारे यहाँ पर अभी बहुत हद तक अभी रेगुलेट ही नहीं किया जा पा रहा है, ठीक है ना। मैं फिर से वही मूवी का नाम लूँगा, मिमी मूवी जो आई थी कृति सेनन की, उसमें सरोगेसी का ही केस था पूरा, ठीक है। तो देखने वाली बात है आगे क्या आउटकम होता है। अभी फिलहाल तो दोनों के दोनों बिल स्टेज पे ही है। सरोगेसी बिल भी बिल ही है, अभी तक एक्ट नहीं बना है, और उधर एआरटी जो बिल है वो भी बिल ही है, एक्ट नहीं बना है। दोनों का जो आउटकम होगा तब और अच्छे से हम एक्सप्लेन कर लेंगे, एक्सप्लेन पेज पे और डिटेल आ जाएगी, ठीक है। बाकी ये जो एआरटी बिल है इससे संबंधित एक्सप्लेन पेज आ चुका है और उसको हम डिस्कस भी कर चुके हैं, उसका लिंक में है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर दूंगा, जहां पर ये टॉपिक लिखा हुआ होगा उसी के साथ में लिंक मिल जाएगा आपको, तो वहां पर आप देख लेना, ठीक है। तो इस Discussion में इतना ही था। Thank you very much for watching this video.